Welcome दोस्तों, nursing update by CHO YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो Rajasthan CHO भर्ती के लिए बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं दोस्तों। Rajasthan CHO भर्ती 2023 के लिए अपनी जो सीरीज चल रही है special CHO MCQ session की क्लास नंबर 29 है दोस्तों। आज इससे पहले 28 क्लासें अपने अपलोड कर चुके हैं दोस्तों, तो कृपया करके उन 28 क्लासों को ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आप वो क्लास अटेंड करोगे तो आपका सिलेक्शन होने का चांस है वो दोस्तों मोर देन 95% हो जाएगा। तो दोस्तों मेरे पीछे की क्लासें ज़रूर वॉच करें और आज देखते हैं अपन क्लास नंबर 29, इसके अंदर अपन 20 महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। और दोस्तों मेरा आप सभी से निवेदन है कि अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले दोस्तों। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, वीडियो के लास्ट में आपको मैं टेस्ट सीरीज से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज का धमाकेदार सेशन। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना धमाकेदार सेशन। पहला क्वेश्चन है अपना दोस्तों कि आशा जो है उसको इसकी फुल फॉर्म क्या होती है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि आशा की फुल फॉर्म क्या होती है। पहली बात तो कि एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविटीज़। बिल्कुल दोस्तों ये क्या है, आशा की फुल फॉर्म है जो अपने आप में क्या है दोस्तों, इम्पोर्टेंट है। बिल्कुल दोस्तों ये बहुत इम्पोर्टेंट है। तो इसकी फुल फॉर्म है। तो इस क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि आशा जो है वो कहाँ पर वर्क करती है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आशा कहाँ पर वर्क करती है। पहला ऑप्शन अपना है पीएचसी, दूसरा ऑप्शन है दोस्तों अपना विलेज लेवल, तीसरा ऑप्शन है कम्युनिटी लेवल और फोर्थ ऑप्शन है दोस्तों डिस्ट्रिक्ट लेवल। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो आशा होती है, आशा होती है दोस्तों वो विलेज लेवल पे काम करती है दोस्तों, विलेज लेवल पे काम करती है दोस्तों। और ये आठवीं पास होती है दोस्तों। क्या आठवीं पास होती है दोस्तों। और इसके बारे में बताऊं दोस्तों कि विलेज लेवल पे काम करती है, ये आठवीं पास होती है दोस्तों। और इसकी फुल फॉर्म अपने देख ली दोस्तों, दोस्तों क्या होती है, accredited social health activities, social health activist. बिल्कुल दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसकी फुल फॉर्म।
एक्टिविस्ट। और दोस्तों इसके बारे में एक चीज़ और बता दूं आशा के बारे में कि ये एक हज़ार पॉपुलेशन पर, कितने पे दोस्तों, एक हज़ार पॉपुलेशन पर ये काम करती है दोस्तों। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा दोस्तों बी, विलेज लेवल पे। बिल्कुल दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन आपको Rajasthan CHO के अंदर पूछे जाएंगे दोस्तों दो हज़ार तेईस के अंदर, और मैं आपको वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे करवा दूंगा दोस्तों जो कि Rajasthan CHO पूछेगा दो हज़ार तेईस में। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा अपना विलेज लेवल। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों अब question number second. Second number question क्या है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। Second number, second number question है दोस्तों अपना, सेकंड नंबर अपना क्वेश्चन है कि diluent, diluent used for BCG. BCG जो इंजेक्शन होता है दोस्तों बीसीजी, उसको डाइल्यूट करने के लिए किसका यूज़ करते हैं? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो बीसीजी होता है दोस्तों, सॉरी, जो बीसीजी होता है दोस्तों, बीसीजी वो क्या कैसी फॉर्म में होता है, वो पाउडर फॉर्म में होता है दोस्तों, पाउडर फॉर्म में होता है दोस्तों। और उसको डाइल्यूट करने के लिए दोस्तों अपन उसको डाइल्यूट करने के लिए एन एस नॉर्मल सेलाइन का यूज़ करते हैं दोस्तों, सोडियम क्लोराइड होता है, नॉर्मल सेलाइन का यूज़ करते हैं, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और बीसीजी वैक्सीन है दोस्तों डाइल्यूट करने के विद इन सिक्स, बिल्कुल दोस्तों विद इन सिक्स आवर के अंदर अंदर, विद इन सिक्स आवर के अंदर अंदर यूज करना है। आफ्टर सिक्स आवर दोस्तों, आफ्टर सिक्स आवर क्या करना है, इसको नोट यूज, डिस्कार्ड करना है, डिस डिस्कार्ड कर देना है दोस्तों, इसको कोई इसका यूज नहीं करना है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और मैं आपको बता दूं बीसीजी से बहुत अच्छे अच्छे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। मैंने पीछे के सेशंस में आपको बीसीजी के बारे में पूरा बताया है दोस्तों, तो आप एक बार जाके पीछे का सेशन जरूर अटेंड करें दोस्तों। एक बार और देख लो कि बीसीजी जो है दोस्तों वो कैसे लगाते हैं, इंट्राडर्मल लगाते हैं दोस्तों, इंट्राडर्मली लगता है दोस्तों, पॉइंट वन एम एल, बिल्कुल दोस्तों point one M L dose लगती है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, मैंने थोड़ा सा इसके बारे में बता दिया है आपको। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो अपना है ए, नॉर्मल सेलाइन इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ये क्वेश्चन नंबर दो था दोस्तों। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन।
नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन क्या है अपना। अब मैं आपको पूरा टाइम दूंगा दोस्तों जवाब देने के लिए। तो पहला क्वेश्चन दो, दो, दो तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों कि इन ट्राइएज, क्या in triage yellow colour indicate. बिल्कुल दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप जल्दी से मुझे इसके बारे में बता दो कि इसमें कौन-कौन से कलर होते हैं और वो कलर कोडिंग क्या-क्या काम आती है। तो दोस्तों पहला ऑप्शन है इमरजेंट, दूसरा ऑप्शन है अर्जेंट, तीसरा है दोस्तों नॉन अर्जेंट, चौथा है दोस्तों डेड डेड। तो बताओ दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। और जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं, जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं वो लाइक ज़रूर करें दोस्तों, लाइक करें। आपके लिए और बेहतरीन चीज़ें मैं लेकर आया हूं दोस्तों। एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं बहुत अच्छा पढ़ाने की आपको कोशिश करता हूँ। मेरे कंटेंट में अगर कोई कमी है दोस्तों तो लाइक मत करो, अगर कंटेंट अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर करो। तो देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हुआ। जल्दी से आप मुझे कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताएं दोस्तों कि येलो कलर जो है वो किसको इंडिकेट करता है ट्राइएज में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इसके अंदर, तो दोस्तों ये चल रहा है अपने ट्राइएज का, तो इसका राइट आंसर जल्दी से मुझे आप पुट कर दे। तो दोस्तों मैं एक बार इसका राइट आंसर आपको बता देता हूँ, फिर अपन देखते हैं आगे कि येलो जो कलर है दोस्तों, येलो कलर जो है वो किसको इंडिकेट करता है यहाँ पर। तो येलो कलर यहाँ पर अर्जेंट को करता है दोस्तों, अर्जेंट को। बिल्कुल दोस्तों अब अपन इसके बारे में देख लेते हैं कि कौन सा कलर क्या-क्या करता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इसके अंदर कि यहाँ से मैं शुरू करता हूँ दोस्तों लिखना कि जो इमरजेंट होता है दोस्तों वो किस कि कौन सा कलर दर्शाता है इमरजेंट। तो मैं आपको बता दूं इमरजेंट होता है दोस्तों वो रेड कलर दर्शाता है, सॉरी इमरजेंट है दोस्तों वो रेड कलर, बिल्कुल दोस्तों वो रेड कलर है जो इमरजेंट दर्शाता है, रेड कलर इमरजेंट दर्शाता है, जिसको हाईएस्ट प्रायोरिटी दी जाती है दोस्तों, हाईएस्ट प्रायोरिटी दी जाती है दोस्तों रेड कलर को। और दोस्तों अपन पढ़ रहे थे इमरजेंट और अर्जेंट इनके बारे में, ट्राइएज के सिस्टम के बारे में। तो दोस्तों इमरजेंट के बारे में अपन ने पढ़ लिया था थोड़ा कि ये रेड कलर का होता है दोस्तों। कैसा होता है? रेड कलर का, और इसको हाईएस्ट प्रायोरिटी देते हैं दोस्तों, हाईएस्ट प्रायोरिटी इसको दी जाती है दोस्तों। और दोस्तों जब हेड नेक में, अगर चेस्ट में हेड कहाँ कहाँ अगर इंजरी हो, हेड में हो, नेक में हो या चेस्ट में हो, तो उसको इमरजेंट काउंट करेंगे दोस्तों। तो ट्राइएज उसको रेड कलर में रखेंगे दोस्तों। ये था इमरजेंट के बारे में। अब देखते हैं अर्जेंट के बारे में दोस्तों कि जो अर्जेंट है दोस्तों उसके बारे में देख लेते हैं। अब देखते हैं अर्जेंट के बारे में दोस्तों कि अर्जेंट क्या होता है। तो अर्जेंट दोस्तों येलो कलर होता है, येलो कलर इंडिकेट करता है अर्जेंट को। कौन, कौन सा कलर दोस्तों? येलो कलर, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा इसको आ, जो है दोस्तों अपन अगर एब्डोमन में कोई इंजरी होती है एब्डोमन में, तो अपन कौन सा कोड देते हैं? येलो कोड देते हैं, उसको अर्जेंट मानते हैं दोस्तों अपन। नेक्स्ट अपन देख लेते हैं दोस्तों नॉन अर्जेंट क्या होता है। तो जो अर्जेंट नहीं हो दोस्तों वो नॉन अर्जेंट होता है, लाइक ग्रीन कलर है, ठीक है दोस्तों, ग्रीन कलर से इसको इंडिकेट कर सकते हैं और इसको लो प्रायोरिटी देते हैं। प्रायोरिटी कौन सी देंगे इसको? लो प्रायोरिटी देंगे। और इसके अंदर क्या हो जाएगा दोस्तों, एम्पुटेशन, जैसे लिम्ब एम्पुटेशन हो गया तो वो इसके अंदर इंजरी होगी तब ये कोड देंगे। अब डेड का है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है कि डेड कोड किसे देंगे, तो डेड कोड देंगे दोस्तों ब्लैक कलर। कैसे दोस्तों? ब्लैक कलर है वो डेड कोड हो जाएगा दोस्तों। और लोएस्ट प्रायोरिटी होती है, इसको सबसे कम प्रायोरिटी प्रायोरिटी देंगे अगर कोई इंसिडेंस हो जाता है दोस्तों, तो लोएस्ट प्रायोरिटी होती है दोस्तों इसकी, और इसमें डेड बॉडी ब्लैक कलर में आती है। तो ये था दोस्तों एक ट्राइएज का क्वेश्चन, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। और इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो अपना, इसका राइट आंसर है दोस्तों येलो कलर जो है वो दोस्तों अपना हो जाएगा क्या, येलो कलर हो जाएगा दोस्तों अपना अर्जेंट, ठीक है दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी, बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों अपन, question number four, four number question देखते हैं दोस्तों कि the correct colour code of triage system disaster patient under as under. तो करेक्ट पूछा है इन्होंने, तो करेक्ट देख लो दोस्तों। तो येलो कलर जो है वो क्रिटिकली इल पेशेंट को, बिल्कुल दोस्तों ये करेक्ट है कि जो येलो कलर है वो क्रिटिकली इल पेशेंट को देते हैं। ब्लैक कलर माइनर इंजरी को नहीं देते दोस्त, ब्लू कलर नहीं होता दोस्तों इसके अंदर, वाइट कलर इसमें होता ही नहीं है। डेड पेशेंट को ब्लैक कलर देते हैं दोस्तों, कैसा देते हैं, ब्लैक देते हैं। और ग्रीन कलर दोस्तों जो होता है वो किसके लिए होता है ग्रीन कलर, तो ग्रीन कलर जैसे कोई भी लिम्ब एम्पुटेशन हो गया दोस्तों तो उनके लिए होता है। तो इस येलो कलर होता है दोस्तों क्रिटिकल, क्रिटिकली इल होता है उसके लिए येलो नहीं दोस्तों, फिर उसके लिए तो रेड जाना चाहिए, रेड जाना चाहिए दोस्तों। तो सॉरी, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा अपना डी, ग्रीन कलर। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी दोस्तों, ग्रीन कलर। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों अपन question number five. Five number question अपने को क्या बता रहा है दोस्तों कि all of the following information are sought in the well baby clinic except, कि वेल बेबी जो क्लिनिक होता है दोस्तों उसके अंदर अपन क्या क्या किस किस चीज़ की इंफॉर्मेशन देंगे। दोस्तों वेल बेबी क्लिनिक में किस किस की इंफॉर्मेशन देते हैं अपन, तो दोस्तों इसमें अपन किस किस की इंफॉर्मेशन देते हैं, अपन देते हैं दोस्तों ब्रेस्ट फीडिंग की, बिल्कुल ब्रेस्ट फीडिंग की देते हैं दोस्तों। और किसकी देते हैं दोस्तों इसके अंदर अपन, इसके इम्यूनाइजेशन की देते हैं दोस्तों, इम्यूनाइजेशन की इंफॉर्मेशन देते हैं दोस्तों। और किसकी देते हैं दोस्तों इसके अंदर अपन, स्लीप पैटर्न की, बिल्कुल दोस्तों स्लीप पैटर्न की भी होती है। और क्या देते हैं दोस्तों, चाइल्ड की ग्रोथ कैसे होगी, चाइल्ड ग्रोथ और उसका डेवलपमेंट। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा दोस्तों, आप जल्दी से मुझे इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में पुट कर दे दोस्तों कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसने पूछा है कि वेल बेबी क्लिनिक के ऊपर, मैंने आपको इसके बारे में थोड़ा डिटेल बता दिया दोस्तों कि वेल बेबी जो क्लिनिक है उस पर क्या इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे, क्योंकि एक्सेप्ट पूछा है तो कौन सी नहीं देंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, बिल्कुल दोस्तों स्कूलिंग की इन्फॉर्मेशन इसमें नहीं देते हैं अपन, बाकी ये सब अपन देते हैं दोस्तों, ये सब राइट है। ठीक है दोस्तों, ये था क्वेश्चन नंबर पाँच। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे और शेयर कर दे, और चैनल पर अगर नए हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों स्कूलिंग। अब देखते हैं दोस्तों अपन question number six. Six number question क्या है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। सिक्स नंबर क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि एक कॉम्प्रेहेंसिव, अब देखो तो कॉम्प्रेहेंसिव का क्या मतलब होता है, एक बहुत मतलब कॉम्प्रेहेंसिव का मतलब होता है हर प्रकार का, पूरा कंप्लीट। कॉम्प्रेहेंसिव का मतलब होता है दोस्तों कंप्लीट, होल जिसको बोलते हैं, या कंप्लीट या फिर होल जिसको बोलते हैं, होल। तो दोस्तों whole assessment, health assessment and older person include, किस किस को इंक्लूड करेंगे दोस्तों, जल्दी से मुझे राइट आंसर इसका कमेंट बॉक्स में दे दे दोस्तों। पहला ऑप्शन अपना है दोस्तों कि क्लिनिकल असेसमेंट को करेंगे ऐड, फंक्शनल असेसमेंट को करेंगे, साइकोलॉजिकल असेसमेंट को करेंगे, या फिर इसका ऑल ऑफ अबव होएगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में दे दे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। कॉम्प्रहेंसिव का मतलब मैंने आपको बता दिया है दोस्तों कि कॉम्प्रिहेंसिव जो होता है दोस्तों इसका मतलब होता है कंप्लीट। ठीक है दोस्तों, कंप्लीट होता है। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है दोस्तों, उसका इसका जो राइट आंसर होने वाला है दोस्तों वो होगा डी। बिल्कुल दोस्तों ऑल ऑफ अबव इसका राइट आंसर जाने वाला है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ऑल ऑफ अबव इसका राइट आंसर है क्योंकि कॉम्प्रहेंसिव है तो क्लिनिकल, क्लिनिकल भी होगा, फंक्शनल भी होगा और साइकोलॉजिकल भी होगा। तो इसका आंसर होगा दोस्तों all of above. Next question देखते हैं दोस्तों कि the vaccine administer. Next question देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना कि the vaccine administer nose drop, nose drop. तो कौन सी वैक्सीन है जो नोज ड्रॉप में दी जाती है दोस्तों? तो देख, देख लेते हैं दोस्तों, पोलियो माइलाइटिस, रूबेला, इन्फ्लुएंजा या फिर मीजल्स। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जो पोलियो माइलाइटिस की जो है दोस्तों, इसका राइट आंसर जल्दी से मुझे पहले तो कमेंट बॉक्स में बताएं दोस्तों आप, फिर मैं इसका राइट आंसर आपको बताता हूं दोस्तों। जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बता दें दोस्तों, मैं वेट कर रहा हूं आपका, आपके राइट आंसर का। जल्दी से मुझे इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताएं। तो दोस्तों देखते हैं पोलियो माइलाइटिस कैसे देते हैं। तो दोस्तों पोलियो की जो होती है वो ओरल दी जाती है दोस्तों, ओरल। पोलियो की जो ड्रॉप है दोस्तों वो ओरल दी जाती है, दो बूंद। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों मीजल्स जो है दोस्तों, मीजल्स है वो कैसे दी जाती है। मीजल्स जो है वो सब क्यूटेनियस दी जाती है दोस्तों। कैसे? सब क्यूटेनियस दी जाती है। रूबेला दोस्तों, मीजल्स मम्प्स रूबेला जो है दोस्तों वो सब क्यूटेनियस दिए जाते हैं दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा दोस्तों इन्फ्लुएंजा। बिल्कुल दोस्तों इन्फ्लुएंजा जो है वो नोज ड्रॉप वैक्सीन है, वो नोज़ में डाली जाती है दोस्तों, नोज़ के अंदर एडमिनिस्टर की जाती है दोस्तों, नोज़ के अंदर एडमिनिस्टर करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो चला जाएगा अपना सी। सी इसका राइट आंसर है इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा इसका राइट आंसर है दोस्तों, सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों अपन question number eight. Eight number question क्या होगा दोस्तों? तो एट नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि लेप्रोसी अफेक्ट, बिल्कुल दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि, कि लेप्रोसी जो है दोस्तों, लेप्रोसी वो अफेक्ट ऑल एक्सेप्ट, सबको अफेक्ट करती है एक को छोड़कर, किसको दोस्तों? तो दोस्तों राइट आंसर जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। पहला ऑप्शन है टेस्टिस, दूसरा यूट्रस, तीसरा नर्वस सिस्टम, चौथा है अपना आई। जल्दी से इसका राइट आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में दे दें दोस्तों। तो दोस्तों इसका देख लेते हैं कि जो लेप्रोसी होती है ना दोस्तों, उसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं कि लेप्रोसी क्या होती है दोस्तों। तो दोस्तों थोड़ा देख लेते हैं कि लेप्रोसी क्या होता है। तो लेप्रोसी जो होता है दोस्तों, लेप्रोसी क्या होता है, ये एक प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है दोस्तों। कैसा होता है दोस्तों? लेप्रोसी एक प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है दोस्तों। और इसके बारे में दोस्तों क्या पढ़ेंगे, और इसके बारे में कि इसके अंदर राउंड नोड्यूल मिलते हैं दोस्तों, राउंड नोड्यूल देखने को मिलते हैं, राउंड नोड्यूल देखने को मिलते हैं बेसिलाई में, बेसिलाई पाया, बेसिलाई से होता है दोस्तों ये। नेक्स्ट दोस्तों इसको अब टीबी का भाई मानते हैं दोस्तों, ये टीबी का भाई होता है दोस्तों, टीबी जैसे ही सिम्टम इसमें नज़र आते हैं, देखने के लिए मिलते हैं। और दोस्तों इसमें क्या दो और क्या होता है दोस्तों, लेप्रोसी जो होता है किसका डिसऑर्डर होता है दोस्तों, तो वो नर्व का डिसऑर्डर होता है दोस्तों। किसका होता है? नर्व का डिसऑर्डर होता है दोस्तों, नर्व डिसऑर्डर होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये इसके बारे में हल्का फुल्का नॉलेज था दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर है जल्दी से आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे दें, फिर मैं इसका राइट आंसर आपको बताता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो है दोस्तों वो होगा बी यूट्रस। यूट्रस इसका राइट आंसर है दोस्तों, क्योंकि लेप्रोसी जो है वो टेस्टिस को, नर्वस सिस्टम को और आई को प्रभावित करती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन। दोस्तों टाइम ज़रूर लग रहा है लेकिन अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ मैं आपको। तो आज मैंने नया सेटअप किया है दोस्तों, इसलिए हो सकता है आपको थोड़ी दिक्कत आ रही होगी, तो इसलिए अब आगे से आगे और अच्छा अपन कर लेंगे दोस्तों। कि fresh prepared O R S solution should not be used after. तो दोस्तों ये क्या है, ओ आर एस सॉल्यूशन को यूज कब यूज करना है और कब नहीं करना। तो दोस्तों अपन देख लेते हैं कि ओ आर एस जो सॉल्यूशन होता है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है दोस्तों। पहले तो, तो ओ आर एस की होती है ओरल रिहाइड्रेशन। पानी की अगर कमी हो जाए तो ओ आर एस देते हैं दोस्तों, दस्त लग जाए, डायरिया हो जाए उसमें देते हैं, वोमिटिंग हो, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन।
ये इसकी फुल फॉर्म होती है दोस्तों सॉल्यूशन, ये इसकी होती है दोस्तों फुल फॉर्म। और इसमें क्या क्या कंटेंट आता है दोस्तों, तो इसके अंदर अपने को सोडियम बाइकार्बोनेट देखने को मिलेगा दोस्तों, sorry sodium chloride, potassium chloride, carbonate और, और क्या दोस्तों शुगर, ये चीज़ें इसमें देखने को मिलती है दोस्तों अपने को। बाकी आगे अपन डिटेल से पढ़ लेंगे कि कितनी कितनी होती है। तो दोस्तों ये ओ आर एस है। ओ आर एस को कब दिया जाता है दोस्तों? डिहाइड्रेशन में। कब दिया जाता है दोस्तों ओ आर एस को? ओ आर एस को दिया जाता है दोस्तों कब? डिहाइड्रेशन हो जाए, डिहाइड्रेशन हो जाए तब ओ आर एस देना चाहिए दोस्तों। तो इम्पोर्टेंट है ओ आर एस के, ओ आर एस से क्वेश्चन आ सकते हैं दोस्तों, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसकी जो टोटल मात्रा होती है दोस्तों वो बीस पॉइंट एट ग्राम होती है दोस्तों, बीस पॉइंट एट ग्राम होती है। नेक्स्ट अपन देखते हैं दोस्तों कि इसको आ, बनाने के बाद यूज़ कब तक कर सकते हैं दोस्तों। तो इसको बनाने के बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब ओ आर एस का जो सॉल्यूशन प्रिपेयर किया जाता है तो दोस्तों with in with in twenty four hour, बिल्कुल दोस्तों ट्वेंटी फोर आवर के अंदर इसको यूज़ कर लेना है। After twenty four hour, after twenty four hour not use, इसका यूज नहीं करना दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी ट्वेंटी फोर आवर दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों अपन कि क्वेश्चन नंबर टेन, बिल्कुल दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टेन जो है दोस्तों वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। M T P can done up to, तो दोस्तों जो एम टी पी है दोस्तों, एम टी पी जो है दोस्तों वो कब तक अपन कर सकते हैं? तो दोस्तों ये इस एम टी पी की फुल फॉर्म क्या होती है? Maternal, maternal termination of pregnancy, terminate of termination of pregnancy दोस्तों। तो ये इसकी फुल फॉर्म है। और एम टी पी कब तक कर सकते हैं दोस्तों? तो अप टू ट्वेंटी वीक तक अपन एम टी पी करवा सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, बीस वीक हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर। और दोस्तों एम टी पी जो है, एम टी पी जो है जो लॉन्च कब हुई थी दोस्तों, तो याद रखना ये उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर, बाकी अपन दोस्तों जब इसकी थ्योरी की क्लास देखेंगे तब अपन क्लियर कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number eleven, important question है दोस्तों सारे के सारे आपको यहाँ जो क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो बिल्कुल भी मिस मत करो क्लास को, क्लास को टाइम पर अटेंड जरूर करना दोस्तों। तो लाइक कर दो दोस्तों, जितने भी लोग अगर लाइव देख रहे हैं वो सब लाइक जरूर करेंगे कि the common cause of maternal mortality in India, most important question है दोस्तों। ये क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछा जाएगा Rajasthan CHO में कि इससे दो क्वेश्चन बनेंगे दोस्तों, एक मैटरनल मॉर्बिडिटी का मोस्ट कॉमन कॉज क्या होता है, दूसरा मैटरनल मोर्टेलिटी का मेन कॉज क्या होता है। तो दोस्तों अपन दोनों ही यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे अब कि दोस्तों most common cause of maternal mortality जो है वो होता है अपना हेमरेज। ठीक है दोस्तों, तो हेमरेज जो है वो तो मोर्टेलिटी का मोस्ट कॉमन कॉज होता है दोस्तों। दूसरा अपने पास मॉर्बिडिटी है ना दोस्तों, मॉर्बिडिटी, मैटरनल मॉर्बिडिटी जो है दोस्तों, मॉर्बिडिटी मैटरनल मॉर्बिडिटी है दोस्तों, उसका जो मेन कॉज होता है, उसका जो मोस्ट कॉमन कॉज होता है दोस्तों वो होता है अपना एनीमिया, एनीमिया होता है दोस्तों। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अबॉर्शन क्या होता है दोस्तों कि वायबल प्रोडक्ट, वायबिलिटी पीरियड जो होता है दोस्तों अपना ट्वेंटी टू वीक्स से पहले अगर twenty two to twenty eight week से पहले अगर अबॉर्शन हो जाए तो उसे अब उसे क्या, उसे क्या कहते हैं, अबॉर्शन कहते हैं दोस्तों। Twenty two viability period cross नहीं करे और बच्चा क्या हो जाए, अबॉर्ट हो जाए, उसे अबॉर्शन कहते हैं दोस्तों। इसके अलावा एनीमिया क्या होता है दोस्तों, हीमोग्लोबिन जो है दोस्तों उसका लेवल कितने से कम हो जाना दोस्तों, लेस देन टेन ग्राम हो जाना, वो एनीमिया कहलाता है दोस्तों। और हेमरेज आपने देख ही लिया दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अब इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा दोस्तों ऑब्स्टेट्रिक हेमरेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि बारह नंबर कि हाँ दोस्तों बारह नंबर क्वेश्चन है, वापस ओ आर एस का क्वेश्चन आ गया है दोस्तों अपने पास कि कौन सा कंटेंट ओ आर एस में नहीं होता। तो बाइकार्बोनेट होता है दोस्तों, सोडियम क्लोराइड भी होता है दोस्तों, कैल्शियम क्लोराइड भी होता है, लैक्टेट नहीं होता दोस्तों, वो मैंने उधर बाइकार्बोनेट होता है दोस्तों, बट कैल्शियम लैक्टेट नहीं होता दोस्तों, और ग्लूकोज होता है दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो चला जाएगा C. Next question important question है दोस्तों ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या बता रहा है दोस्तों अपने को कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि case of dog bite should be observe for last. जब डॉग बाइट कर जाता है दोस्तों, इसके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। जैसे ही डॉग बाइट करता है तो अपने को सबसे पहले क्या करना चाहिए दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ दोस्तों, यहाँ से ये क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, दस से पंद्रह मिनट तक, दस से पंद्रह मिनट तक वॉश करना है दोस्तों, उसको धोना है, wash with water, wash with water, water के साथ इसको धोना है दोस्तों। और दोस्तों वाटर के साथ में अपने को सोप भी यूज़ करनी है दोस्तों, सोप भी यूज़ करनी है दोस्तों, साबुन जिसको बोलते हैं दोस्तों, साबुन के साथ धोना है, अच्छे से क्लीन कर लेना है दोस्तों। ये इसका दो है दोस्तों मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है। और ये डॉग बाइट ही नहीं दोस्तों, नीडल स्टिक इंजरी हो जाती है ना दोस्तों, उसमें भी ये करना ज़रूरी होता है। तो ये डॉग बाइट के बारे में था दोस्तों कि, और देखते हैं दोस्तों कि डॉग बाइट के बारे में और क्या पढ़, पढ़ लेंगे अपन। जैसे ही दोस्तों क्या हो जाएगा, डॉग बाइट कर लेता है तो अपने को शुरुआत के जो दस दिन होते हैं दोस्तों, टेन डेज, टेन डेज ऑब्जर्व रखना पड़ता है दोस्तों, टेन डेज ऑब्जर्व रखना पड़ता है। और दोस्तों अपने को इंजेक्शन लगवाना होता है, कौन सा, कौन सा इंजेक्शन लगता है दोस्तों डॉग बाइट होते ही, तो ए आर वी होता है दोस्तों, एंटी रेबीज वैक्सीन जिसको बोलते हैं। इसकी पॉइंट पाँच एम एल डोज लगती है दोस्तों। और कितनी डोज लगती है दोस्तों इसकी, इसकी डोज लगती है दोस्तों जीरो डेज पे, फिर थ्री डेज पे, फिर फाइव डेज पे, फिर सेवन डेज पे और फिर ट्वेंटी एट डेज पे। तो दोस्तों इसकी कितनी डोज हो गई दोस्तों, ये हो गई पाँच, तो इसकी पाँच डोज लगती है दोस्तों, पाँच डोज लगती है दोस्तों ए आर वी की पॉइंट पाँच एम एल। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ए आर वी होता है एंटी रेबीज, फुल फॉर्म होती है दोस्तों इसकी, क्या होती है, anti rabies, anti rabies vaccine, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। Rajasthan CHO यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए टेन डेज। तो नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन, question number fourteen. Fourteen number question बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। फोर्टीन नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो देख लेते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन।
कि डेंगू फीवर, बिल्कुल दोस्तों डेंगू फीवर जो है, dengue fever vector is, dengue fever का वेक्टर क्या होता है दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो डेंगू फीवर होती है, डेंगू अपन आज शाम का जो सेशन है दोस्तों उसके अंदर अपन डेंगू के बारे में पढ़ेंगे, डेंगू फीवर के बारे में कंप्लीट स्टडी करेंगे दोस्तों। तो इसलिए मैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता के आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाता हूं दोस्तों, क्योंकि आज शाम का जो सेशन होगा दोस्तों, रात को जो साढ़े नौ बजे सेशन होता है उसके अंदर अपन अपन आज डेंगू के बारे में पढ़ेंगे दोस्तों। डेंगू के बारे में अपन अच्छे से कम्युनिटी health nursing का टॉपिक है दोस्तों, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि डेंगू से इस टाइम डेंगू बहुत फैल रहा है, तो डेंगू से बहुत क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं देखने के लिए। तो दोस्तों एनाफिलीज जो होता है, एनाफिलीज जो होता है फीमेल एनाफिलीज, वो मलेरिया कोज करता है दोस्तों, मलेरिया कोज करता है। और एडिज जो है दोस्तों, बिल्कुल एड, एड, एडिज इजिप्टाई जो है दोस्तों वो क्या कोज करता है, डेंगू कोज करता है। राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों कि ये डेंगू कोज करता है दोस्तों, ठीक है। और ये बर्ड फ्लू करता है दोस्तों, H one N one bird flu, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं इसका राइट आंसर, राइट आंसर देख लिया दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका जो राइट आंसर है वो एडीज है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number fifteen, fifteen number question है दोस्तों कि one tablet of chlorine, chlorine की एक tablet efficient to chlorinate how many litre water. तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि जो क्लोरीन की एक टेबलेट होती है, वन टेबलेट जो होती है दोस्तों किसकी, क्लोरीन की, उसको अपन 20 लीटर वाटर में, बिल्कुल दोस्तों 20 लीटर वाटर में डिजोल्व करते हैं और एक जो टेबलेट है दोस्तों उससे 20 लीटर अपन सॉल्यूशन बना सकते हैं दोस्तों। तो इसका जो यूज है वाटर का वो 20 लीटर होगा दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 16। 16 क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि which of the following milk has partially practically no iron content, किसी कौन से मिल्क में आयरन कंटेंट नहीं होता दोस्तों। तो बफेलो, बिल्कुल दोस्तों कि बफेलो में आयरन होता है दोस्तों, काऊ में भी होता है, ह्यूमन में आयरन नहीं होता दोस्तों। ह्यूमन मिल्क के अंदर क्या नहीं होता, ह्यूमन मिल्क में नो आयरन, आयरन नहीं होता। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट इम्यूनाइजेशन से ये क्वेश्चन है दोस्तों, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन क्या है, universal immunisation programme was started, कब स्टार्ट किया दोस्तों? तो यूआईपी जो है दोस्तों ये प्रोग्राम स्टार्ट किया था उन्नीस सौ पिचासी में। कब ये स्टार्ट किया था? उन्नीस सौ पिचासी में दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा उन्नीस सौ पिचासी ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, Question number eighteen, eighteen number question है दोस्तों कि mid day meal programme started in. तो दोस्तों मिड डे मील प्रोग्राम कब स्टार्ट हुआ था? तो मिड डे मील प्रोग्राम कब स्टार्ट हुआ, जल्दी से मुझे इसका राइट आंसर दो दोस्तों। पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यावन, दूसरा है उन्नीस सौ पचानवे, तीसरा है उन्नीस सौ इकहत्तर, तीसरा है उन्नीस सौ इकतालीस। तो जल्दी से मुझे इसका राइट आंसर इस कमेंट बॉक्स में पुट कर दें दोस्तों, जल्दी करें दोस्तों, फिर इसका राइट आंसर अपन बताते हैं। क्लास लंबी हो रही है तो अपने को क्या करना है दोस्तों, जल्दी से इसका राइट आंसर बताओ मुझे। तो दोस्तों मिड डे मील प्रोग्राम है वो क्यों चलाया गया दोस्तों? मिड डे मील वो चलाया गया दोस्तों कि जो गरीब बच्चे होते हैं दोस्तों उनको प्रॉपर क्या मिल जाए, न्यूट्रिशन मिल जाए, गरीब बच्चों को प्रॉपर न्यूट्रिशन मिल जाए, इसलिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था दोस्तों। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ पचानवे। ये उन्नीस सौ पचानवे में स्टार्ट किया गया था दोस्तों। तो राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों, बी इसका राइट आंसर है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, इसका जो है बी हो गया। नाइनटीन देखते हैं दोस्तों कि नाइनटीन नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि in H I V maximum, H I V maximum risk of transmission, maximum risk transmission का किसमें रहता है दोस्तों? ऑप्शन ए है हेट्रोसेक्सुअल, होमोसेक्सुअल, नीडल प्रिक या फिर ब्लड ट्रांसफ्यूजन। तो मैक्सिमम पूछा है दोस्तों, इसमें होता तो सबसे ही है लेकिन मैक्सिमम रिस्क पूछा है दोस्तों कि मैक्सिमम किससे होता है, जल्दी बताएँ दोस्तों मैक्सिमम रिस्क किस किससे होता है। और एड्स है दोस्तों, उसकी फुल फॉर्म क्या होगी एड्स की, वो भी याद रखना, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। बिल्कुल दोस्तों क्या होगी, जब तक आप राइट आंसर दें, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, बिल्कुल दोस्तों डेफिशिएंसी सिंड्रोम इसकी फुल फॉर्म है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा अपना डी, ब्लड ट्रांसफ्यूजन। बिल्कुल दोस्तों ब्लड ट्रांसफ्यूजन से सबसे ज़्यादा खतरा होता है एचआईवी होने का, ब्लड ट्रांसफ्यूजन से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, और आज के सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आज के सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको देखते हैं दोस्तों कि most common, most common drug resistance in TB. तो दोस्तों कि मोस्ट कॉमन ड्रग बताओ जो रेजिस्टेंस है किसमें, टीबी में। तो इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है इसका देख लेते हैं दोस्तों। पहला ऑप्शन है रिफाम्पिसिन, दूसरा है स्ट्रेप्टोमाइसिन, तीसरा है आइसोनियाजाइड और फोर्थ है पायराजिनामाइड। तो जल्दी से मुझे इसका राइट आंसर दोस्तों कमेंट में बता दें, फिर मैं इसको आपको एक्सप्लेन करता हूँ। जल्दी इसका जो राइट आंसर है दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में दे, तब तक मैं आपको थोड़ा बताता हूँ कि जो टीबी होती है कौन कौन सी उसमें ड्रग्स अपने को देनी होती है दोस्तों। तो टीबी है दोस्तों एक बैक्टीरिया से होती है, ट्यूबरकुलोसिस से, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस ट्यूबरकुलाई इससे होती है दोस्तों। और इसके अंदर जो ड्रग देते हैं दोस्तों अपन, इसके अंदर जो ड्रग देते हैं वो दो होती है दोस्तों। एक होती है दोस्तों फर्स्ट लाइन ड्रग, टीबी पढ़ेंगे तब अच्छे से पढ़ेंगे। एक होती है सेकंड लाइन दोस्तों। तो ये जो ड्रग आपको दिख रही है दोस्तों, ये सारी की सारी फर्स्ट लाइन ड्रग है दोस्तों, फर्स्ट लाइन ड्रग है। थोड़ा थोड़ा इनके बारे में अपन एक्सप्लेन कर लेते हैं इस क्वेश्चन के अंदर दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर लेते हैं इसके इस, इस क्वेश्चन में अपन इनके बारे में दोस्तों कि रिफाम्पिसिन जो क्या होता है दोस्तों, रिफाम्पिसिन जो है दोस्तों, रिफाम्पिसिन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा दोस्तों इसके बारे में। मोस्ट पोटेंशियल ड्रग है, मोस्ट मोस्ट पोटेंशियल ड्रग है दोस्तों, ये मोस्ट पोटेंशियल ड्रग है। इसके अलावा रिफाम्पिसिन मोस्ट पोटेंशियल का मतलब सबसे पावरफुल है दोस्तों ये, ठीक है। और, और ये फर्स्ट लाइन ड्रग है दोस्तों, टीबी की फर्स्ट लाइन है, ये सारी फर्स्ट लाइन है दोस्तों। तो इसके अंदर रेड ऑरेंज कलर का यूरिन देखने को मिलता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये जो सिम्टम है इसका रेड ऑरेंज कलर का, कलर का क्या यूरिन इसमें देखने को मिलता है दोस्तों, रेड ऑरेंज कलर का यूरिन इसमें देखने को मिलता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बिल्कुल मिस मत करना। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों स्ट्रेप्टोमाइसिन के बारे में। तो स्ट्रेप्टोमाइसिन के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊं जिससे स्ट्रेप्टोमाइसिन का क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, वो यही है कि इसको अपन प्रेगनेंसी में नहीं देते, not in pregnancy, not use in pregnancy दोस्तों। क्यों? क्योंकि ये क्या करती है दोस्तों, क्या करेगी ये, हियरिंग लॉस करवाती है दोस्तों, हियरिंग लॉस करवा देती है दोस्तों। तो इसलिए इसको प्रेगनेंसी में नहीं, नहीं देते दोस्तों, बहुत ख़तरनाक होती है प्रेगनेंसी में देना इसको, ठीक है दोस्तों। और क्या देखेंगे इसके बारे में, नेक्स्ट आइसोनियाजाइड दोस्तों। तो आइसोनियाजाइड होती है इसके अंदर, आइसोनियाजाइड जो है दोस्तों उसके अंदर ये, ये फर्स्ट लाइन ड्रग होती है दोस्तों टीबी की, और मोस्ट कॉमन रेजिस्टेंस इसमें देखने को मिलता है दोस्तों, ड्रग का रेजिस्टेंस होता है ड्रग का सबसे ज़्यादा इसके अंदर। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो सी हो जाएगा, आइसोनियाजाइड, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट अपन देखते हैं दोस्तों, ये था दोस्तों अपना सेशन आज का। आपका आज का सेशन कैसा लगा दोस्तों ज़रूर बताएं, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों, वीडियो को शेयर ज़रूर करें दोस्तों।
लाइक शेयर, और चैनल पर नए हो तो दोस्तों, चैनल पर अगर नए हो दोस्तों तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों चैनल पर नए हो तो बिल्कुल दोस्तों। और ऐसे ही धमाकेदार सेशन आपके लिए लाते रहेंगे। अब मैंने ये नया सेटअप किया है दोस्तों, तो और अच्छा आपको शाम को और अच्छा आपको पढ़-, पढ़ने को मिलेगा दोस्तों। डेंगू बहुत अच्छे से अपन कर-, कवर करेंगे दोस्तों शाम की क्लास में। और दोस्तों रही बात इन्फॉर्मेशन देने की, क्योंकि आज जो टेस्ट है दोस्तों वो अपना चार दिसंबर को होगा, संडे को दोस्तों। चार दिसंबर को अपना पेपर है, उसमें अपने टॉपिक बता दिए हैं दोस्तों कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ आएगा, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ प्लस में और क्या आएगा दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जिससे हर बार एक क्वेश्चन आता है, क्या दोस्तों, ऑक्यूपेशनल हजार्ड, ऑक्यूपेशनल हजार्ड दोस्तों, ऑक्यूपेशनल जो, अ, डिसऑर्डर है दोस्तों, ये उसको वो बोलते हैं ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर बोलते हो दोस्तों, ठीक है। तो ये, ये दो टॉपिक आपसे पूछे जाएंगे दोस्तों, इसके पचास क्वेश्चंस रहेंगे और टॉप ट्वेंटी फाइव जो है दोस्तों उनका नाम अपन अपने यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट में ज़रूर डालेंगे दोस्तों। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्या है स्टेटस लगाएं। जो मैंने आपको टेस्ट का वो भेज रखा है एक बैनर, उसका स्टेटस ज़रूर लगाएं जिससे कि आपके साथ और बच्चों का भी बेनिफिट हो। थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं आज शाम की क्लास में जो डेंगू की होगी। थैंक यू सो मच, एक धमाकेदार क्लास होगी दोस्तों। Thank you, thank you, thank you so much.